सभी दोस्तों को जय श्री राम। आज हम एक ऐसी कथा या फिर कहानी सुनेंगे जिसमें दर्शाया गया है कि कैसे श्री राम जी अपने भक्त हनुमान जी से हार जाते हैं। तो सबसे पहले जय श्री राम, जय बाबा हनुमान की। उत्तर रामायण के अनुसार अश्वमेध यज्ञ पूर्ण होने के पश्चात भगवान श्री राम ने बड़ी सभा का आयोजन कर सभी देवी देवताओं, ऋषि मुनियों, किन्नरों, यक्षों व राजाओं आदि को उसमें आमंत्रित किया। सभा में आए नारद मुनि के भड़काने पर एक राजन ने भरी सभा में ऋषि विश्वामित्र को छोड़कर सभी को प्रणाम किया। ऋषि विश्वामित्र गुस्से से भर उठे और उन्होंने भगवान श्री राम से कहा कि अगर सूर्यास्त से पूर्व श्री राम ने उस राजा को मृत्युदंड नहीं दिया तो वे राम को श्राप दे देंगे। इस पर श्री राम ने उस राजा को सूर्यास्त से पूर्व मारने का प्रण ले लिया। श्री राम के प्रण की खबर पाते ही राजा भागा भागा हनुमान जी की माता अंजनी की शरण में गया तथा बिना पूरी बात बताए उनसे प्राण रक्षा का वचन ले लिया। तब माता अंजनी ने हनुमान जी को राजन की प्राण रक्षा का आदेश दिया। हनुमान जी ने श्री राम की शपथ लेकर कहा कि कोई भी राजन का बाल भी बाका नहीं कर पाएगा। परंतु जब राजन ने बताया कि भगवान श्री राम ने ही उसका व्रत करने का प्रण लिया है तो हनुमान जी उस समय धर्म संकट में पड़ गए कि राजन के प्राण कैसे बचाएं, माता का दिया वचन कैसे पूरा करें तथा भगवान श्री राम को श्राप से कैसे बचाएं। धर्म संकट में फंसे हनुमान जी को एक योजना सूझी। हनुमान जी ने राजन से सरयू नदी के तट पर जाकर राम नाम जपने के लिए कहा। हनुमान जी खुद सूक्ष्म रूप में राजन के पीछे छिप गए। जब राजन को खोजते हुए श्री राम सरयू तट पर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि राजन राम राम जप रहा है। प्रभु श्री राम ने सोचा कि ये तो भक्त है, मैं अपने भक्त के प्राण कैसे ले सकता हूँ।
श्री राम ने राजभवन लौटकर ऋषि विश्वामित्र से अपनी दुविधा कही। विश्वामित्र अपनी बात पर अडिग रहे और जिस पर श्री राम को फिर से राजन के प्राण लेने हेतु सरयू तट पर लौटने को कहा। अब श्री राम के समक्ष भी धर्म संकट खड़ा हो गया कि कैसे वो राम नाम जप रहे अपने ही भक्त का वध करें। राम सोचते रहे कि hanumanji को इस समय उनके साथ होना चाहिए था, परंतु hanumanji तो अपने ही आराध्य के विरुद्ध सूक्ष्म रूप से एक धर्म युद्ध का संचालन कर रहे थे। hanumanji को यह ज्ञात था कि राम नाम जपते हुए राजन को कोई नहीं मार सकता, खुद मर्यादा पुरुषोत्तम भी नहीं मार सकते, बाकी तो कौन ही बाल बांका कर पाएगा। श्री राम ने सरयू तट से लौटकर राजन को मारने हेतु जब शक्ति बाण निकाला, तब hanumanji के कहने पर राजन राम राम जपने लगे। राम जानते थे राम नाम जपने वाले पर शक्ति बाण भी असर नहीं करता। वो असहाय होकर वापस राजभवन लौट गए। विश्वामित्र उन्हें लौटा देखकर श्राप देने को उतारू हो गए और राम को फिर सरयू तट पर वापस जाना पड़ा। इस बार राजा hanumanji के इशारे पर जय जय सिया राम जय जय hanuman गा रहा था। प्रभु श्री राम ने सोचा कि मेरे नाम के साथ साथ ये राजन तो शक्ति और भक्ति की जय जय बोल रहा है, ऐसे में कोई अस्त्र शस्त्र इसे मार नहीं पाएगा। इस संकट को देखकर श्री राम मूर्छित हो गए। तब ऋषि वशिष्ठ ने ऋषि विश्वामित्र को सलाह दी कि राम को इस तरह संकट में ना डालें। उन्होंने कहा कि श्री राम चाह कर भी राम नाम जपने वाले को नहीं मार सकते, क्योंकि जो बल राम के नाम में है और खुद राम में नहीं है। संकट बढ़ता देखकर ऋषि विश्वामित्र ने राम को संभाला और अपने वचन से मुक्त कर दिया।
मामला संभलते देखकर राजा के पीछे छिपे hanuman वापस अपने रूप में आ गए और श्री राम के चरणों में जा गिरे। तब प्रभु श्री राम ने कहा कि hanumanji ने इस प्रसंग से सिद्ध कर दिया है कि भक्ति की शक्ति सदैव आराध्य की ताकत बनती है तथा सच्चा भक्त सदैव भगवान से भी बड़ा रहता है। इस प्रकार hanumanji ने राम नाम के सहारे ही श्री राम को हरा दिया। तो बोलो जय श्री राम, जय बाबा hanuman की। तो इस तरह श्री राम का नाम हमें बड़े से बड़े दुख और बड़े से बड़े भवसागर से पार निकाल सकता है। बोलो सियापति रामचंद्र की जय, बाबा hanuman की जय। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको ऑन टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो बोलो जय श्री राम, कमेंट में जय श्री राम अवश्य लिखें।